तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यहाँ पे एक सब्सक्राइबर उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको HDFC bank से 8 लाख रुपए का जो है यहाँ से car loan लेना और लेना उनको 5 सालों के लिए, और उनका यहाँ पे सैलरी अकाउंट है, तो उनको जो है किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर जो है HDFC bank से car loan मिल जाएगा, इसी के बारे में इंफॉर्मेशन जाएंगे, कितना लो जो है लोन प्रोवाइड किया जाता है, कितनी डाउन पेमेंट यहाँ पे करनी पड़ती है। इसके अलावा यहाँ पे आपको इसके फीचर्स, बेनिफिट हो गया, एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट हो गया, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर ऑल पे कर दीजिएगा। तो यहाँ जैसे कि आप रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हो, 8.80% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है और मैक्सिमम आप 84 मतलब 7 साल के लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे इसके कुछ की फीचर्स देख लेते हैं। तो 100% ऑन रोड प्राइस पर फाइनेंस करता है, मतलब आप जीरो डाउन पेमेंट पर यहाँ से लोन ले सकते हो। ज़्यादातर जो बैंकें होती हैं वो आप वहाँ पे आपको 10% जो है मिनिमम डाउन पेमेंट करनी पड़ती है, लेकिन HDFC bank में आप 100% ऑन रोड प्राइस पर आपको फाइनेंस करा जाता है। बजट फ्रेंडली मंथली पेमेंट्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी, क्विक लोन डिसबर्समेंट यहाँ पे कर दिया जाता है, ऑप्शनल यहाँ पे हेल्थ कवर भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, मिनिमम पेपर वर्क यहाँ पे लगते हैं। अब यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है 8.80 से स्टार्टिंग होती है। अब ये जरूरी नहीं है आपको 8.80 पर मिले, आपको जो है 9, 9.5, 10% पर भी जा सकता है। वो डिपेंड करेगा आपका क्रेडिट स्कोर कितना अच्छा है, आप जॉब वगैरह कैसी करते हो। अगर आपका सैलरी अकाउंट, जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनका यहाँ पे सैलरी अकाउंट है और सैलरी अकाउंट है और 750 के ऊपर अगर आपका क्रेडिट स्कोर है, आपको आराम से जो है यहाँ पे 8.80 से 9% के अराउंड जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो अब हम यहाँ पे आ जाते हैं अपने ईएमआई कैलकुलेटर पे, जहाँ पे उनको जानना है कि 8 लाख रुपए का लोन अमाउंट लेना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो चल रहा है 8.80 से चल रहा है, स्टार्टिंग हो रही है, तो हमने यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट 9% मान लिया कि 9% पर आपको आराम से मिल जाना चाहिए। और लोन आप मैक्सिमम 7 साल के लिए ले सकते हो, लेकिन 8 लाख का उनको लोन लेना है 5 साल के लिए। अगर हम 9% के रेट ऑफ इंटरेस्ट से देखें तो मेरी महीने की किस्त बनेगी सोलह हजार छह सौ सात रुपए की और मुझे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा एक लाख छियानवे हजार चार सौ एक रुपए का मुझे टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। टोटल पेमेंट जो हमको वापस करनी होगी वो करनी होगी नौ लाख छियानवे हजार चार सौ एक रुपए की। इस तरीके से आप अपना ईएमआई देख सकते हो और भी डिटेल में इंफॉर्मेशन आप इस वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इसके अलावा हम यहाँ पे देख लेते हैं इसके कुछ फीस एंड चार्जेस जो कि काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि कुछ हिडन चार्जेस होते हैं जो आपके जानने बहुत जरूरी होता है। तो यहाँ पे अगर हम प्रोसेसिंग फीस देखें तो HDFC bank में 0.5% लगती है आपके लोन अमाउंट का, जो कि मिनिमम आपकी पैंतीस सौ रुपये तो लगेगी और मैक्सिमम जो है आठ हजार रुपये तक जा सकती है। इसके अलावा यहाँ पे फॉर क्लोजर चार्जेस भी आपके लगते हैं। अगर आप टाइम से पहले अपना लोन बंद करा देते हो, जैसे 5 साल के लिए आपने लोन लिया उसको आप 3 साल के अंदर ही आपने बंद करा दिया, तो उसके आपको कुछ चार्जेस वगैरह यहाँ पे देने पड़ेंगे। वो चार्जेस कितने होंगे, अगर आप एक साल के अंदर ही जो अपना लोन बंद करा देते हो तो 6% ऑफ प्रिंसिपल जो है यहाँ पे आपको चार्जेस देने पड़ेंगे।
तेरह से चौबीस मंथ के बीच में करा देते हो तो आप जो है पाँच परसेंट ऑफ प्रिंसिपल देना पड़ेगा और चौबीस मंथ के बाद अगर आप जो है बंद कराते हो तो तीन परसेंट ऑफ प्रिंसिपल जो है यहाँ पे चार्जेस आपको देने पड़ेंगे। इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस यहाँ पे साढ़े छः सौ रुपए के आपके लगेंगे। इसके अलावा अगर आप जो है प्री पेमेंट करते हो, मतलब थोड़ा सा जो है अमाउंट देके अपना इंटरेस्ट वगैरह कम करते हो, तो उसके भी आपको कुछ चार्जेस यहाँ पे देने पड़ेंगे। जैसे कि तेरह से चौबीस मंथ के लिए के बीच में अगर आप करते हो तो पाँच percent of part payment amount का आपको देना पड़ेगा और 24 मंथ के बाद अगर आप करते हो तो पार्ट पेमेंट अमाउंट का तीन परसेंट जो है चार्जेस आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। मान लीजिए आप प्री पेमेंट करते हो पचास हज़ार रुपए की, तो उसका तीन परसेंट अगर आप लगाओगे तो लगभग पंद्रह सौ रुपए की आपको जो है पार्ट पेमेंट चार्जेस वगैरह जो है देने पड़ेंगे। फिर यहाँ पे ओवर ड्यू ईएमआई इंटरेस्ट है। अगर आप ईएमआई को अपना लेट पेमेंट करते हो, मान लीजिए आपकी आज इस महीने की ईएमआई आपने नहीं पे करी और इसको आपने जो है एक महीने बाद करी, तो उसके जो है डेढ़ परसेंट पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे चार्जेस आपके लगेंगे। लोन रिबुकिंग या रीशेड्यूल चार्जेस आपके पाँच सौ रुपये लगेंगे। डुप्लीकेट नो ड्यू सर्टिफिकेट या नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट के पाँच सौ रुपये आपके लगेंगे। Cheque ECS SI return charges साढ़े चार सौ रुपये लगेंगे और कोलेट्रल चार्जेस जो है पाँच सौ रुपये के आपको यहाँ पे लगेंगे पर केस पे। तो ये देखिए इसके कुछ फीस और हिडन चार्जेस है जो आप जो है डिटेल में यहाँ से देख सकते हो। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रिक्वायर होता है, कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले आते हैं कोई भी सैलरीड इंडिविजुअल जिसकी एज जो है इक्कीस साल से साठ साल के बीच में होनी चाहिए, कम से कम दो साल से एम्प्लॉयमेंट कर रहा हो, मतलब जो दो साल से अपनी जॉब वगैरह कर रहा हो और एक साल से करंट एम्प्लॉयर भी हो, मतलब एक साल से आप मान लीजिए किसी कंपनी वगैरह में काम कर रहे हो तो लगातार एक साल से वहां पे कर रहा हो, टोटल एक्सपीरियंस आपको दो साल का होना चाहिए सैलरीड के लिए। इसके अलावा यहाँ पे आपकी ईयरली इनकम जो है वो तीन लाख रुपए पर ईयर की आपकी होनी चाहिए। इसके अलावा जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, सोलो प्रॉपर्टशिप वाले हैं, तो उनको जो है यहाँ पे आपका कोई बिजनेस वगैरह होना चाहिए, चाहे वो ट्रेडिंग से जुड़ा हो, मैन्युफैक्चरिंग या सर्विस से जुड़े। अगर आप कोई भी जो है बिजनेस वगैरह करते हो तो आप इस कैटेगरी में आओगे। आप 21 से पैंसठ साल के बीच में एज होनी चाहिए, दो साल का बिजनेस एक्सपीरियंस होना चाहिए और ईयरली इनकम तीन लाख रुपए की होनी चाहिए। इसके अलावा जो पार्टनरशिप फर्म चलाते हैं तो उनके भी मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग या सर्विस का बिजनेस वगैरह होना चाहिए, तीन लाख रुपए जो है ईयरली का टर्नओवर आपका होना चाहिए। फिर यहाँ पे आते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल जो प्राइवेट कंपनीज वगैरह चलाते हैं तो उनको भी जो है ईयरली इनकम उनकी तीन लाख होनी चाहिए। पब्लिक लिमिटेड कंपनी चलाते हैं तो उनकी भी जो है तीन लाख रुपए ईयरली इनकम होनी चाहिए। तो ये देखिए एलिजिबिलिटी रिक्वायर होती है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं डिटेल में डॉक्यूमेंटेशन क्या रिक्वायर होते हैं हर कैटेगरी वाइज लोगों के लिए। तो सैलरीड के लिए देख सकते हो एक आईडी प्रूफ जिसमें आप PAN card, passport, driving licence, Aadhaar card दे सकते हो। एड्रेस प्रूफ, इसमें भी आप सेम डॉक्यूमेंट दे सकते हो। और यहाँ पे इनकम प्रूफ के तौर पे आपको लेटेस्ट सैलरी स्लिप दो से तीन मंथ की देनी पड़ेगी और फॉर्म सिक्सटीन, अगर आपके पास फॉर्म सिक्सटीन नहीं तो आप आईटीआर भी दिखा सकते हो एक से दो साल का।
बैंक स्टेटमेंट, आपकी जिस अकाउंट में भी सैलरी आती होगी उसका आपको bank account statement last six month का दिखाना पड़ेगा। तो ये देखिए सैलरीड के लिए जो है डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं। इसके अलावा जो सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे तो उनके लिए भी जो है इनकम प्रूफ के तौर पे आईटीआर देना पड़ेगा और bank account statement last six month का। इसके अलावा जो प्राइवेट पार्टनरशिप फर्म या प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज वगैरह चलाते हैं तो उनको इनकम प्रूफ के तौर पे जो है ऑडिटेड बैलेंस शीट हो गया, कंपनी आईटीआर हो गया लास्ट टू ईयर का और profit and loss account statement हो गया लास्ट टू ईयर का यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। एड्रेस प्रूफ के तौर पे यहाँ पे shop and establishment act certificate दिखा सकते हो, अपना कोई भी बिल वगैरह आप दिखा सकते हो और सिक्स मंथ का आपको बैंक अकाउंट स्टेटमेंट भी दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा जो self employed public limited company चलाते हैं तो उनके लिए ऑडिटेड बैलेंस शीट हो गया, प्रॉफिट और loss account statement last two year का, एड्रेस प्रूफ में shop and establishment act certificate और bank account statement last six month का आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। तो ये देखिए कुछ डॉक्यूमेंट रिक्वायर हो गया हर कैटेगरी वाइज के लिए जो आप चेकआउट कर सकते हो यहाँ पे। इसके अलावा अब अगर आपको किसी भी बैंक के car loan हो गया, होम लोन हो गया, पर्सनल लोन हो गया, उसके ऑफर जानने हैं वो आप इस वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे जैसे car loan में हमें HDFC bank car loan के जो है लिंक वगैरह देखने हैं तो HDFC bank car loan का आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा। यहाँ से आप देखिए इंटरेस्ट रेट वगैरह चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले तो कोई ऑफर लॉन्च हुआ होगा वो आप देख सकते हो। इसके, इसके अलावा जो है क्या प्रोसेसिंग फीस लगती है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे क्या रिक्वायर होता है वो आप यहाँ से देख सकते हो। car loan का बैलेंस ट्रांसफर आप कैसे करा सकते हो वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। और अगर कोई ऑफर वगैरह बैंक ने लॉन्च किया होगा वो भी आपको यहाँ पे डिटेल में इंफॉर्मेशन उसकी मिल जाएगी। तो इसकी वेबसाइट का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपको हमारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस लोन के बारे में हमसे जानना चाहते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।